Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see streaming in Node.js in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on Node JS tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। ऑलरेडी बहुत सारे ऑसम वीडियोस अपलोड कर चुका हूं गाइस, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत मजा आने वाला है। एंड गाइस आज मेरा ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो होने जा रहा है on Node JS tutorial. And believe me guys आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा ऑसम होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज हम फाइनली देखने वाले हैं what is streams in Node JS. तो क्या होता है Streams? बिलीव मी गाइस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंड आपको मजा आ जाएगा। देखिए क्यों। व्हाट इज Stream बोलने से Streams आर ऑब्जेक्ट, वो एक ऑब्जेक्ट है that let you read data from a source और write data to a destination in a continuous fashion. ठीक है, इस डेफिनेशन का क्या मतलब हुआ गाइस वो मैं अभी आपको बताता हूं, लेकिन मेरे पास एक और डेफिनेशन है जो आपको बहुत मजा आएगा एंड आई होप आप समझ जाओगे। देखो, streaming means listening to music और watching videos in a real time. जी हाँ गाइस, अपने रियल टाइम में गाने को सुनना, लाइक, अ, गाना में या अमेजॉन म्यूजिक में गाइस या कहीं पे भी, या आप वीडियो को देखना in a real time instead of downloading a file to your computer and watching it later. So guys यही है आपका streaming का मतलब, ये कि नाउ पहले क्या होता था कि अगर आपको कोई वीडियो देखना हो या अगर आपको कोई गाना सुनना हो गाइस, हमारे पास streaming का कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं थे इन प्रीवियस टाइम, राइट। तो हम क्या करते थे, हम पूरा का पूरा गाना पहले डाउनलोड करते थे। अगर कुछ वीडियो देखना हो तो गाइस उस समय तो गाइस वो थ्री जी बी, थ्री जी बी नहीं सॉरी थ्री जी पी करके कुछ एक फाइल फॉर्मेट होता था मोबाइल में, खाली वही चलता था, वही सपोर्ट होता था। तो गाइस हमें पहले वो कंप्लीट डाउनलोड करना पड़ता था एंड देन बाद में जाके हम उसको देख सकते थे। तो गाइस वो बहुत ही हेक्टिक, बहुत ही फालतू ऑप्शन था, but now with the help of streaming options अब हम वीडियो और गाने को रियल टाइम में सुन सकते हैं। सो सेम वही है node.js में भी। Node.js में जो भी हम सर्वर पे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सर्वर में हमारे जितने भी फाइल्स है यू नो, तो अब हम उसको रियल टाइम में रीड कर सकते हैं एंड देन राइट कर सकते हैं इन अ कंटिन्यूस फैशन। तो इसका क्या मतलब होता है मैं बताता हूँ, लेकिन एक और एग्जांपल मैं आपको देना चाहूंगा। मैं चाहता हूँ ये streaming कॉन्सेप्ट आपको एकदम क्लियर हो जाए। देखो गाइस, सपोज ये नेटफ्लिक्स है, हमें मालूम है कि नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार, अमेजॉन प्राइम, आपका यूट्यूब एंड जितने भी अदर सोशल प्लेटफॉर्म्स है गाइस, उसको हम क्या बोलते हैं, streaming पार्टनर। आपने कभी भी मूवीज देखे होंगे या यू नो आईपीएल में भी अगर आप देखोगे तो streaming पार्टनर लिख के आता है। तो ये वही streaming है guys, streaming partner. It means कि जो भी आईपीएल चल रहा है उसको लाइव हमें दिखा रहा है। ऐसा नहीं कि गाइस लाइव तो बोल दे लेकिन पूरा आईपीएल मैच खत्म हो गया, देन गाइस किसको मैन ऑफ द मैच ये सब अवार्ड मिल गया एंड देन जब सब कंप्लीट हो गया यू नो तब जाके हमें दिखाई दे रहा। वैसा नहीं होता है streaming, मतलब सिंपली जो रियल टाइम में चल रहा है, वहां पे जो लाइव चल रहा है हम उसको देख पा रहे हैं यू नो, तो उसको हम बोलते हैं streaming. ये देखो मैंने वॉल्यूम म्यूट कर दिया, आप देख सकते हो ये जो पार्ट दिख रहा है यहाँ पे अभी तक मेरा ये जो वीडियो है गाइस सिर्फ और सिर्फ वो चार मिनट एंड फिफ्टी नाइन सेकेंड्स तक ही लोड हुआ है, ठीक है। जैसे जैसे मैं वीडियो देखूंगा ऑटोमेटिक वो लोड होता जाएगा। तो इसको हम बोलते हैं streaming करवाना। इसमें हम गाइस जो मैं वीडियो देख रहा हूँ इसको कंप्लीट मैंने ये तीस मिनट का है ना, कंप्लीट तीस मिनट पहले डाउनलोड नहीं या मेरे ब्राउजर पे ये लोड नहीं हुआ, ये chunk by chunk you know continuous fashion में मुझे जितना मुझे देखना उसके धीरे धीरे देखो थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते हुए जा रहा है। तो इसको हम बोलते हैं streaming एंड ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड गाइस ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही ऑसम है क्योंकि अब हमें पूरे वीडियो को पहले डाउनलोड नहीं करना। सो गाइस यही है आपका streaming and I really hope guys अब आपको पता चल गया होगा व्हाट एग्जैक्टली stream इज। मतलब जो भी गाना हो या जो भी वीडियो हो या जो भी हम नोड में अगर सर्वर से कुछ रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अगर एक ही फाइल में हद से ज्यादा हजारों लाइंस के कुछ डेटा लिखा तो वो एक ही बार में हजारों लाइंस का डेटा हमें नहीं देगा, one by one one by one हमें पास करते रहेगा, हम उसको देखते रहेंगे। सो ये streaming है। इससे क्या होता है कि गाइस हमें ज्यादा वेट नहीं करना पड़ता, ठीक है। एंड आप देख सकते हो there are mainly four types of streams. एक तो रीडेबल, मतलब जहां पे अगर हमें कुछ रीड करना हो, stream which is used for read operation. We have a writable stream जहां पे अगर हमें कुछ राइट करना हो। Duplex मतलब जहां पे हम रीड एंड राइट दोनों का दोनों ऑप्शंस कर सकते हैं। एंड then transform से ये टाइप ऑफ Duplex, ये भी एक Duplex का टाइप ही है, where the output is computed based on input, ठीक है। बिलीव मी गाइस, Duplex एंड Transform इतना यूज नहीं होता, तो आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको सबसे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा रीडेबल एंड then writable वाले पे, ठीक है। एंड और भी है मैं बताना चाहूंगा लाइक इसी के अंदर that is कि देखिए ईच टाइप ऑफ Stream, अभी जो मैंने आपको readable, writable, duplex and then transform दिखाया, each type of streams is an EventEmitter instance. आपको याद है प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको इवेंट्स बताए थे एंड मैंने आपको बताया था जितने भी कोर मॉड्यूल्स है वो सब इसी से ही बिलोंग्स करते हैं। इसलिए गाइस ये वीडियो को अभी तक अगर आपने नहीं देखा ना ये इवेंट मॉड्यूल्स, जरूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है बिलीव मी, ठीक है। एंड देन गाइस आप देख सकते हो and throw several events at different instance of a time. अब मुझे बताओ गाइस कि अगर जब मैं यहाँ पे वीडियो देख रहा हूँ, सपोज मैं ये वीडियो देख रहा था, उस समय क्या हो रहा है, हम वीडियो को रीड कर रहे हैं ना, तो उस समय हमें कैसे पता चलेगा कि हम one by one chunk by chunk step by step video को रीड कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ तो एक चीज होगा जो हमें बता रहा होगा, जो हमारे सिस्टम को बता रहा होगा, जिसके थ्रू हम उसको देख पा रहे हैं। So that is your data. This event is fired when there is a data is available to read. जब भी डेटा रीड करने के लिए अवेलेबल हो तो ये जो डेटा नाम का इवेंट है इसे कंटिन्यूस मैनर में यू नो फायर होता रहता है। देन अगर कंप्लीट डेटा रीड हो गया, now there is no more data to read, then ये एंड करके जो इवेंट है वो फायर हो जाएगा। अगर डेटा रिसीव के समय अगर कुछ एरर आता है then we have this error event, and once this event is fired when all the data has been flushed to underlying system. मतलब एक बार जब सब कुछ यू नो एंड में तो क्या था, मतलब खत्म हो गया रीड करके, नाउ अगर खत्म भी हो गया रीड करके, देन अगर हमारे सिस्टम से कंप्लीट फ्लश मतलब पूरा सब कुछ हटा दिया, डिलीट ही कर दिया कि अब ताकि मेमोरी ना खाए, तो उस समय फिर ये फिनिश इवेंट यूज होता है, ठीक है। एंड रियली गाइस आपको सब कुछ पता चल गया व्हाट एग्जैक्टली streaming is and ये कितना यूजफुल होता है अब हमारे लिए, राइट। एल्स पहले अगेन बता रहा हूँ गाइस, पहले कंप्लीट डाउनलोड करो एंड देन देखो था, बट नाउ अब हम लाइव देख सकते हैं step by step continuous manner में, जितना हम देख रहे हैं उससे थोड़ा सा आगे हल्का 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 डाउनलोड डाउनलोड होते होते भी हम अब देख सकते हैं। So this is your streaming, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैं अपने वीएस कोड एडिटर पे आ चुका हूँ एंड मैंने यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट किया जिसका नाम है Stream Module एंड देन उसके अंदर एक फाइल है that is your index dot J S, उसी के अंदर एक और फाइल है that is input dot T X T. So basically मैं क्या कर रहा हूँ गाइस, मैं ये मान रहा हूँ कि मेरा ये जो इनपुट डॉट टी एक्स टी है मेरे सर्वर में है, मुझे किसी भी तरीके से इस फाइल के थ्रू, मतलब मेरा जो इंडेक्स डॉट जे एस है उस फाइल के थ्रू मुझे इसको रीड करना है, but in a streaming manner. मैं नहीं चाहता कि जब मैं इसको रीड करूं पहले कंप्लीट मेरा फाइल लोड हो जाए एंड देन मुझे ये दिखाई दे, नहीं, मैं चाहता हूं कि अगर ये एक लाइन भी रीड हो गया तो फट से मुझे एक लाइन दिख जाए, देन ये दिख जाए, देन ये, मतलब streaming करा रहा हूं मैं, ठीक है। वो कैसे होता है देखिए। सो गाइस, हमें अगर सर्वर के साथ डील करना है तो we need to create a server and file system के साथ भी खेलना है। सो सिंपली कॉन्स्ट, आपको स्पेलिंग एकदम सही लिखना है, const F S equal to यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा दैट इज रिक्वायर एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ F S, this is it. पहला मेरा काम कंप्लीट। वापस इसको मैं करता हूँ copy paste. Now instead of F S we know कि मुझे क्या चाहिए guys, I need H T T P module. तो सिंपली एच टी टी पी भी मेरा काम हो गया। सिंपल यहाँ पे मैं चलता हूँ, दिस इज इट। अब इसी के नीचे गाइस मुझे क्या करना पड़ेगा, I need to create a server, right. तो इस तरीके से मैं एक सर्वर क्रिएट कर लेता हूँ equal to and it's super duper easy, ठीक है। So H T T P dot we have this create server. Alright guys, simple मैंने सर्वर क्रिएट कर ली, सुपर डुपर इजी। अब मैं आपको एक न्यू ट्रिक बताता हूँ कि हमने कल ही के दिन एक ट्रिक देखा था। नाउ अब हम डॉट ऑन, बेसिकली मैंने आपको बताया था ना कि node js में भी अगर किसी चीज पे अगर हम क्लिक कर दे तो कौन सा इवेंट फायर करना है, मतलब क्लिक करने पे क्या दिखाना था, वो सब हम अब कर सकते हैं। इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। सो यहाँ पे हमने देखा वो हम कैसे कर सकते हैं। सर्वर, जब भी हमारे सर्वर पे कोई भी करेगा request, this is it guys, ये सिंपल इस तरीके से डॉट ऑन जैसे जेक्वेरी में होता था, यहाँ पे सिंपल जब भी करेगा कोई रिक्वेस्ट तो गाइस हमें एक कॉल बैक फंक्शन चलाना है। And guys inside this parenthesis we need to pass two parameters, आपको मालूम है ना, दैट इज आपका रिक्वेस्ट एंड देन आपका रेस्पॉन्स। सिंपल एक सेकंड मैं चलता हूं इसके नीचे, चलो ठीक है। एंड गाइस देखिए मैंने एक शॉर्टकट रखा जहां पे अगर मैं node and then F S लिख दूं ना file system and boom guys automatic आपने देखा <laughs> मतलब सब कुछ आ गया कि मुझे एक फाइल को रीड करना है that is input dot T X T. Basically ये इनपुट डॉट टी एक्स टी जहां पे एक फंक्शन मैं चला रहा हूं, हालांकि इसको मैं क्या कर सकता था, जैसे मैंने आपको बताया कि हम फैट एरो फंक्शन बना सकते थे, सिंपल ये मेरा फैट एरो फंक्शन बन गया। अगर कुछ एरर हो ये वाला तो गाइस हमें कंसोल पे एरर दिखा दो, अगर नहीं है तो ये जो कंसोल पे नहीं मैं दिखाना चाहूंगा रेस्पॉन्स डॉट एंड, मतलब मैं सर्वर के थ्रू मैं दिखाना चाहूंगा कि मुझे ये रेस्पॉन्स मिल जाए, सिंपल। एंड अगर आपको डाउट आ रहा है ये क्या गाइस, मैं बता रहा हूँ इसके ऊपर तो मैंने ना जाने कितने वीडियोस बना दिए होंगे। That is file system both synchronous and asynchronous. And ये जो मैंने किया गाइस, मुझे बताओ क्या किया मैंने, सिंक्रोनस किया या एसिंक्रोनस?
ऑलराइट ऑसम, ये मेरा था एसिंक्रोनस, दैट्स वाई हम यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन का यूज कर रहे हैं, सिंपल, ठीक है। अब हमने सर्वर क्रिएट कर लिया, सब कुछ हो गया, डेटा हम रीड भी कर रहे हैं दूसरे फाइल से, उसको हम एज ए रेस्पॉन्स भी दिखा रहे हैं, लेकिन अभी तक रिक्वेस्ट तो लिसन करो, हाँ भाई है कि नहीं, मतलब स्टार्ट तो करो सर्वर को, right. So we need to write server dot listen, simple. अब आपको किस पोर्ट नंबर पे इसको लिसन करवाना है, so guys we need to listen, मैं चलता हूँ यहाँ पे सिंपल 8000 पे, एंड कौन से you know लोकल होस्ट पे करवाना है, एंड लोकल होस्ट आपका रहता है one twenty seven dot zero dot zero dot one. This is control S save करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, एंड अब गाइस मैं चलता हूँ यहाँ पे इस तरीके से। मैं पहले तो क्या करता हूँ, ये जो मेरा है एस ट्री आर उसके अंदर जाता हूँ, ऑलराइट सी एल एस करता हूँ, नोड मॉन मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है, that is index dot J S and node mon, perfect, ठीक है। अब देख सकते हो मेरा ये स्टार्ट हो चुका गाइस। अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ and I need to write local host, instead of 3000 I have to write 8000 and boom guys, ये देखिए मुझे मेरा डेटा मिल गया। एंड ये जो तरीका मैंने अभी जस्ट किया गाइस कि सर्वर को मैंने रिक्वेस्ट की, ठीक है, एंड मुझे जो रेस्पॉन्स मिला वो बेसिकली ये जो फाइल में मैंने जो भी लिखा, hello what's up guys, my name is Binod, please like share and subscribe to my channel. और ये फाइनली को अभी मैं हटा रहा हूँ, जैसे मैं हटाया यहाँ पे एक सेकेंड, इसको मैंने हटाई, यहाँ पे कंट्रोल एस सेव की, ठीक है, यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो फाइनली चला गया। सो ये जो हम डेटा को रीड कर रहे हैं ना गाइस, बेसिकली हम इसमें streaming नहीं कर रहे, ये वही पुराना ओल्ड तरीका था जहां पे जो भी आपका फाइल हो, you know मैं आपको कैसे बताऊं कि अगर सपोज इसको मैं चलता हूं, अगर गाइस आप समझ लो कि इसका डेटा बहुत ही ज़्यादा है, तो I don't know guys मैंने कितनी बार किया, लेकिन अगर मैं ऐसे कर दूं तो फिर भी ये एक ही बार में लोड हो गया। लेकिन अगर हजारों लाइंस अप कोड हो तो गाइस ये आपका रोटेट करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा, वो हमें नहीं चाहिए था, ठीक है। मैं वापस बैक कर देता हूँ इसको इस तरीके से। चलो ठीक है, अभी मैंने बस दो लाइन रख दिया कुछ इस तरीके से, ठीक है। सो गाइस ये जो तरीका था ये आपका streaming तरीका नहीं था, ये वही तरीका जहां पे आप कंप्लीट डाउनलोड करो एंड देन उसको चेक कर रहे हो। तो अब हम दूसरा तरीका क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखो गाइस, ये जो दूसरा तरीका गाइस ये आपका streaming तरीका है, जहां पे अब आप क्या करोगे, जितना डेटा रीड कर रहे हो उतना ही आप डायरेक्ट रियल टाइम में शो करवा रहे हो, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये मेरा दूसरा तरीका ठीक उसी के अंदर, एंड इसको जो है गाइस मैं क्या कर देता हूँ, इसको सिंपली एक सेकेंड, ये जो रिक्वायर था ये मुझे एक्चुअल में लिखने की जरूरत नहीं थी क्योंकि ऑलरेडी मैंने ऊपर लिख चुका है ना रिक्वायर, तो ये देखो ना यहाँ पे है कि नहीं। सो इसको मैं हटा देता हूँ, ऑलराइट इतना मेरा काम हो गया। अब दूसरा तरीका आप देखिए जो कि streaming तरीका, सबसे पहले we need to create और Readable Stream, ठीक है। अब वो कैसे होता है देखो गाइस, सिंपल है। सो कॉन्स्ट Readable Stream का नाम मैंने इस तरीके से दे दी, आर Stream इक्वल टू आपको देना ना, वो भी गाइस एफ एस के अंदर ही है आपका वो भी, ठीक है। एफ एस जो मॉड्यूल है उसके अंदर ही है, and that is your create readable stream and this is it simple. And बस अब आपको क्या करना है कि आपको किस Stream को रीड करना है, किस फाइल को रीड करना है, बेसिकली इनपुट डॉट टी एक्स टी को ना। सो सिंपली मैं चलता हूँ input dot T X T, simple. इतना मेरा काम हो गया। देखो कितनी इजीली हमने रीड की। पहले हम कैसे रीड कर रहे थे, F S dot read file. अभी मैं क्या कर रहा हूँ, रीड कर रहा हूँ, लेकिन with the help of readable stream one by one, chunk by chunk, data by data, इस तरीके से कंटिन्यूस मैनर में, ठीक है। तो बहुत क्लियरली आप देख सकते हो कि गाइस जब भी हम डेटा रीड कर रहे होते हैं ना, उस समय एक इवेंट फायर होता है जिसका नाम है डेटा। एंड वंस जब वो डेटा रीड हो गया कंप्लीटली, देन हम एंड इवेंट का फायर करते हैं, ठीक है। तो अब वो डेटा भी यहाँ पे यूज होने वाला है। देखो कैसे, जब हम one by one step by step chunk by chunk उसको रीड करें तो आर Stream डॉट, अब गाइस मुझे क्या करना है, उस इवेंट को कॉल करना है, डेट इज योर डेटा। अभी पता चल गया मैं डेटा क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि अब मैं इस इवेंट को फायर कर रहा हूं जब भी there is data available to read, simple. मतलब जब भी हमारे पास यू नो डेटा रीड करने के लिए अवेलेबल होगा तब हम इसको कॉल करते रहेंगे। तो हमें वही तो करना है गाइस। ये जो अगर बहुत हजारों लाइन्स ऑफ कोड हो तो जब जब जितना जितना डेटा वो रीड कर रहा है थनाथन हमें जो वो चाहिए बस, सिंपल। सो आई होप पता चल गया अब ये डेटा मैंने क्यों लिखा, क्योंकि हमें अब डेटा को रीड करना है इन कंटिन्यूस मैनर में, ठीक है। सो सिंपली आपको इस तरीके से लिख देना है डेटा एंड यहाँ पे अब आपको कॉल बैक फंक्शन पास कर देना है, सिंपल। अब जितना भी डेटा रीड होता जा रहा है उसको मुझे यहाँ पे गाइस शो करवाना है, ठीक है। अब सिंपली हमारा जो सर्वर है वो जितना भी डेटा रीड कर रहा है उसको मैं यहाँ पे स्टोर करके रख सकता हूँ, that is your chunk data, ठीक है। इस तरीके से चंक, क्योंकि चंक बाय चंक किया गाइस आपको मैं Node.js के उसमें दिखा दूंगा, नीचे लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, वहां पे बेसिकली चंक बोलते हैं। तो ये जो मैंने वेरिएबल पास किया ना, नॉट वेरिएबल, ये जो पैरामीटर मैंने पास किया है, इसका मतलब ये कि अगर मैंने 100 लाइन का कोड लिखा है, अगर सिर्फ उसने अभी 5 लाइन रीड किया तो वो 5 लाइन गाइस यहाँ पे ऐड हो जाएगा और वो 5 लाइन को गाइस मैं यहाँ पे शो करवाना चाहूंगा। एंड और वो इतनी फास्ट होता है ना गाइस कि आपको लग रहा है यार पहले 5 लाइन आएगा फिर 5 लाइन, फिर ऐसा नहीं, वो मतलब ऑन द स्पॉट ही आ जाएगा, लेकिन फिर भी हम स्टेप बाय स्टेप कर रहे हैं, ठीक है। अब ये जो चंक डेटा है इसको मुझे शो करवाना है, so res dot write, you know मैंने आपको बताया था ये हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। और उसके अंदर ये जो मैंने चंक डेटा लिख दिया, सिंपली चंक डेटा वो पास कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन सिर्फ इतना लिखने से गाइस हमें जो हमारा ये जो ब्राउजर है ना, यहाँ पे हमें डेटा दिखाई नहीं देगा, क्योंकि ये तो हम सिर्फ राइट कर रहे हैं, अभी तक हमने रेस्पॉन्स दिया नहीं है एक्चुअल, ठीक है। तो वो जो एक्चुअल रेस्पॉन्स कैसे देंगे हम, सिंपली गाइस अब हमें यहाँ पे उस एंड इवेंट को फायर करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये जो end, this event is fired when there is no more data to read. अब जब और कोई डेटा बाकी नहीं रहा रीड करने के लिए, देन ये हम कॉल करने वाले, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे मैं चलता हूँ इस तरीके से एंड ये अगेन आपका कॉल बैक, एंड जैसे जैसे जो जो हमें मिलता जाएगा गाइस वो हम यहाँ पे शो करवाते रहेंगे। एंड सिंपली गाइस मैं एक सेकेंड में डायरेक्टली इस तरीके से response dot end, this is it, इतना मेरा काम हो गया गाइस। तो अब एटलीस्ट हम Readable Stream क्रिएट कर रहे हैं। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, इतना लिखने मात्र से गाइस अब मुझे यहाँ पे डेटा मिलने वाला है। ये देखो मुझे डेटा मिल गया। एंड अगर मैं यहाँ पे लिख दूं फाइनली Stream इस तरीके से सिर्फ बताने के लिए कि ये पहले वाला डेटा लोड नहीं हुआ वहाँ पे, इसको रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस, अब आप देख सकते हो फाइनली Stream. एंड वो मैंने किस तरीके से किया, by using a create read stream. I mean now we need to create a readable stream, simple, ठीक है। सो गाइस इस तरीके से हम इसको कर सकते थे। और हाँ एक और चीज़ है, अगर कल के दिन आपने कुछ ऐसा फाइल पास कर दिया यू नो जो कि एग्जिस्ट ही ना करता हूँ, सो गाइस आप देख सकते हो कुछ एरर आ रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वहाँ पे हमें बताए कि हाँ भाई एरर है बोल के, तो वो हम कैसे कर सकते हैं गाइस। देखो again it's super duper easy, R stream dot on, आपको मालूम है गाइस। अगेन अब हमें उस इवेंट को फायर करना है दैट इज एरर। यहाँ पे आप देख सकते हो एरर। तो गाइस आपको कैसा लग रहा है मुझे बताओ, मतलब इजी लग रहा है कि नहीं आपको? आप मोस्टली देख सकते हो कि हम कॉल बैक के साथ खेलते जा रहे हैं यहाँ पे, राइट। इस तरीके से मैं एरर लिख देता हूँ एंड यहाँ पे मैं सिंपली कंसोल डॉट लॉग भी करा सकता हूँ, कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे सिंपली उस एरर को पास कर देता हूँ एंड मैं सिंपली यहाँ पे रेस्पॉन्स डॉट एंड बेसिकली अब हम सर्वर जो हमें रेस्पॉन्स जो देता है हमारे ब्राउजर पे, तो हम इस तरीके से लिखते हैं। एंड यहाँ पे अगर कुछ ऐसा है जो नहीं एग्जिस्ट करता सो फाइल नॉट फाउंड, हम सिंपली फाइल नॉट फाउंड इस तरीके से लिख देते हैं, कंट्रोल एस सेव। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ तो फाइल नॉट फाउंड, सिंपल। क्यों? क्योंकि वो जो मैंने यहाँ पे ये जो फाइल मेंशन किया ये इनपुट्स है और यहाँ पे एस नहीं है, ये एरर है। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हो नो सच फाइल और डायरेक्टरी ओपन ई, मतलब बता रहे कि ऐसा कोई फाइल या डायरेक्टरी एग्जिस्ट ही नहीं करता है, simple. So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, जहां मैंने अब आपको बताया कॉन्सेप्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था streaming का, right. And I really hope आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा। बताना चाहूंगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस बनाते रहता हूँ। एंड गाइस बताना चाहूंगा कि नेक्स्ट वीडियो में जहां मैंने इतना कुछ लिखा है, मैं सिर्फ वन लाइन ऑफ कोड लिखूंगा एंड मेरा ये जो डेटा है मुझे दिख जाएगा। मतलब इतना कुछ लिखने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ एक लाइन का कोड लिखूंगा एंड ये जो कुछ अभी मैं कर पा रहा हूँ, जो हासिल कर पा रहा हूँ, वो मुझे मिल जाएगा। तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। लेकिन आई होप आपको एटलीस्ट ये जो एक कॉन्सेप्ट है streaming वो बहुत अच्छे से आपको पता चल गया होगा। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको streaming का कॉन्सेप्ट एकदम पसंद आया या मैंने अगर आपको समझा एंड आपको अच्छे से समझा, सो गाइस प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, मुझे बहुत खुशी होगी। एंड इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टा, इंस्टा जो भी हो हर जगह प्लीज शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूंगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। आप भी की लव एंड सपोर्ट से गाइस हमने टू लाख सब्सक्राइबर तो कंप्लीट कर लिया, नाउ अब हमें थ्री लैक्स करना है जल्द से जल्द। मैं अपनी पूरी कोशिश करने वाला हूँ गाइस। एंड मैं चाहूंगा कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。